Dear student, we have to discuss about the Sweden preschool education for sustainability. जब हम सस्टेनेबिलिटी की बात करते हैं तो उसका एक जो पार्ट है वो है सोशल सस्टेनेबिलिटी। और सोशल सस्टेनेबिलिटी की जो बात है उसके अंदर इनजस्टिस है, इनइक्वलिटीज़ है और इससे रिलेटेड बहुत सारे सोशल इश्यूज हैं। ये हमारे पास सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है। इसको हमने जो आज का बच्चा है, यानी जो इसी का बच्चा है, उसके साथ हमने मिलाना कैसे है, इन चैलेंजेस को अवेयरनेस कैसे देनी है, और उसके अलावा इनके दरमियान जो कन्फ्लिक्ट पैदा हो रहे हैं या जो कन्फ्लिक्ट पैदा हो सकते हैं, जो इनइक्वलिटीज़ की पॉसिबिलिटीज़ है, जो इनजस्टिस की पॉसिबिलिटीज़ है, जो पॉवर्टी की पॉसिबिलिटीज़ हैं, उन पॉसिबिलिटीज़ को हमने कैसे ख़त्म करना है और उसके अंदर हमारा S D Gs sustainable development goals का रोल क्या है और इसने क्या रोल प्ले करना है। अब इसकी अलाइनमेंट है early childhood education के साथ फॉर सस्टेनेबिलिटी नेशनल और इंटरनेशनली। देखें, हमने जब बात की थी तो हमने कहा था कि आज का जो बच्चा है ये ना सिर्फ एक एक्स मुल्क का बच्चा है, मेंबर है, बल्कि ये पूरे वर्ल्ड का मेंबर भी है। अब हमने बच्चे को इसके बारे में बावर कराना एक हमारा ये इशू है। दूसरा जो हमारे पास इशू है वो हमारे पास है इन्वायरमेंटल। हमने इसके ऊपर बारहा बात की और बहुत चीज़ें हमने बात की और हमने कहा कि हमारे इन्वायरमेंट के अंदर क्या क्या हो रहा है, कौन से प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, पोल्यूशन कैसे हो रही है, कहाँ पे हमें रिसाइकलिंग की ज़रूरत है, हमें इसके ऊपर इसको कैसे कंट्रोल करना है। दूसरा इशू हमारे पास ये है। अब देखिए, इन्वायरमेंटल को भी हमने एड्रेस करना है, हमने इनइक्वलिटीज़ को भी एड्रेस करना है, हमने जो मुमकिना कन्फ्लिक्ट्स हैं उनको भी एड्रेस करना है और उसको छोटे बच्चे को जो कि हमारा early childhood education का है उसके कोर्स का हिस्सा भी बनाना है। अब जब हम उसके कोर्स का हिस्सा बनाएंगे तो हम लर्निंग आउटकम्स की तरफ जाएंगे। जब हम लर्निंग आउटकम्स की तरफ जाएंगे तो उसका हम कोई प्लान बनाएंगे।
अब लाजिम बात है कि टीचर अगर उसके साथ कनेक्टेड होगा, टीचर को इसके बारे में पता होगा, इन्वायरमेंटल के बारे में, सोशल के बारे में, इकोनॉमिक डायमेंशन के बारे में और उसकी सस्टेनेबिलिटी के बारे में, उसके जो प्रॉब्लम्स हैं उसको क्लियर होंगे, तो फिर उसके मुताबिक वो करिकुलम में रोल प्ले कर सकेगा। उसके मुताबिक उन चीज़ों को सामने रखते हुए वो बच्चे के अंदर ट्राई करेगा इनकॉर्पोरेट करने के लिए, बच्चे को वो चीज़ों को समझाने की ज़रूरत पेश करे, बच्चों को डेली प्रैक्टिसेस में बुलाने की कोशिश करेगा। इसका मतलब ये है कि जो हमारा करिकुलम टीचर्स का करिकुलम है, टीचर्स ट्रेनिंग का करिकुलम है, हमें उसका भी इसको पार्ट बनाना है और इस अंदाज में उसका पार्ट बनाना है कि वो जब पढ़ाने के लिए वापस आए, जब वो टीचिंग करने के लिए आए, तो उसकी थ्योरेटिकल पार्ट जो है उसकी स्ट्रॉन्ग बैकग्राउंड होनी चाहिए। अब वो वही कंटेंट जो है वो जब बच्चे की तरफ लेके आएगा और बच्चे को बताना चाहेगा और बच्चे को अवेयरनेस देगा और बच्चे के ऐसे बिहेवियर डेवलप करेगा जिसके अंदर इन तमाम चीज़ों को एड्रेस किया गया होगा, उसकी प्रैक्टिस करना भी उसके लिए ये ज़रूरी है। अब अगर आप इसको इंटरलिंक करें और इंटरलिंक करने के बाद हम इसके ऊपर बात करें, और स्वीडन ने जो है अपनी गवर्नमेंट ने इसके ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस किया। फोकस करने के बाद उसने क्या किया कि उसने नंबर एक टीचर्स के करिकुलम के अंदर उसका अवेयरनेस दी, टीचर्स को जिसने पढ़ाने के लिए आना है और जो टीचर्स का करिकुलम है उसके ऊपर इसको फोकस किया। उसको फोकस करने के बाद जो टीचर्स को ट्रेनिंग देने के बाद जहाँ पे वो early childhood Education को पढ़ाने जा रहा है उसके ऊपर फोकस किया और फिर उसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट के साथ अलाइन किया। तो स्वीडन ने बुनियादी तौर पर इन तमाम चीज़ों को दोनों फेज़ में एड्रेस किया है, यानी उन्होंने इन्वायरमेंटल को, सोशल को, इकोनॉमिक को, इन तीनों डायमेंशंस को एड्रेस किया टीचर्स के साथ भी और फिर एड्रेस किया उसका स्टूडेंट के साथ भी।